हेलो, आप देख रहे हैं self Gyan और आज हम बात करेंगे कि mhd 5 साहित्य सिद्धांत और समालोचना में जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, जो MA HINDI कर रहे हैं, उनके मैं क्वेश्चन डिस्कस करूंगा। गिने चुने क्वेश्चन बताऊंगा, वो आप कर लोगे तो आप 100% अच्छे मार्क्स के साथ पास हो जाओगे, मिनिमम एफर्ट के साथ मैक्सिमम नंबर आप लेके आओगे। तो चलो, ये है mhd, ठीक है। तो आप में इसमें mhd में आपको जो है दिए जाएंगे 100 नंबर का क्वेश्चन पेपर है, 3 घंटे उसमें आपको दिए जाएंगे हिंदी साहित्य एवं समालोचना में। और ठीक है, तो इसमें जो है आपको भाग ए है, उसमें से आपको मिनिमम क में से 2 क्वेश्चन करने हैं, ख में से 2 क्वेश्चन करने हैं और एक दोनों में से जिसमें आप कंफर्टेबल हो उसमें से एक कर लेना। 10 क्वेश्चन आपको मिलेंगे, उसमें से 5 आपको करने हैं। तो आपके पास काफ़ी छूट रहेगी। तो मैं इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेता हूँ। मैंने इस वीडियो को बनाने में काफ़ी मेहनत की है, ये 7-8 पेज बनाए हैं जो पिछले 8-10 साल में ये क्वेश्चन आए हैं। तो इसी से जो रिपीटिंग क्वेश्चन है, जो बार बार आ रहे हैं, उनके बारे में मैं डिस्कस करूंगा। आप सिर्फ वो क्वेश्चन भी करोगे तो आपको 5 क्वेश्चन आराम से मिल जाएंगे और आप अपना मार्क्स जो है 100% अच्छे लेके आओगे। तो चलो शुरू करते हैं। जिस पे मैंने आर लिखा है वो रिपीट हो रहे हैं, बार बार आ रहे क्वेश्चन। जिस पे कुछ नहीं है वो एक बार आए हैं। हालांकि ये सभी क्वेश्चन एग्जाम में आए हुए हैं। तो चलो एक एक करके हम इन सबको डिस्कस करेंगे। तो ये है प्रतिभा और कल्पना की साम्य विषय में पर विचार करते हुए सृजन क्रम में उनकी भूमिका का महत्व कीजिए, एक बार आया है। साधारणिक, साधारणीकरण का तात्पर्य स्पष्ट करते हुए उनके महत्व पर प्रकाश डालिए, एक बार आया है। अलंकार संप्रदाय की शक्ति और सीमाओं पर विचार कीजिए, एक बार आया है। ये वेरी इंपॉर्टेंट है भाई। शुक्लोत्तर हिंदी आलोचना जहाँ पे लिखा हुआ आ गया तो उसको कर लेना, वेरी इंपॉर्टेंट है। इसकी मूल विशेषताओं पर विचार कीजिए। प्रगतिशील आलोच-, आलोचना दृष्टि पर प्रकाश डालिए, जहाँ पे प्रगतिशील आलोचना दृष्टि आ गया, रिपीट क्वेश्चन है, आगे भी आएगा ये दोनों क्वेश्चन। भाई रस के बारे में एक क्वेश्चन आता ही आता है कि रस की उत्पत्ति कैसे हुई, किसी एक रस के बारे में बताओ, तो इसको आप कर लेना, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो विभिन्न आचार्यों द्वारा दी गई रस की उत्पत्ति संबंधित घुमा घुमा के क्वेश्चन आ सकता है, लेकिन रस की उस निष्पत्ति से रिलेटेड है, रस के बारे में पूछेगा तो आपको करना है। संबंधित चर्चा का उल्लेख कीजिए, ठीक, ये भी रिपीट क्वेश्चन है। काव्य लक्षण के नाम से आएगा करके, यहाँ पे ये घुमा के पूछा हुआ क्वेश्चन, आगे आ-, आप आओगे तो उसमें लिखा होगा काव्य लक्षण के बारे में ना, तो यहाँ पे भी काव्य लक्षण है, तो उस क्वेश्चन को और इसको मिक्सअप करके यहाँ पे कर सकते हो। तो काव्य लक्षण अथवा कविता की परिभाषा के संबंध में भारतीय और पाश्चात्य विद्वानों के मतों का परिच-, परिचय दीजिए, ठीक। उसके बाद वक्रोक्ति सिद्धांत की मूल स-, संस्थापनाओं पर प्रकाश डालिए, एक बार आया है। काव्य का अधिकारी, ये रिपीट है, काव्य का अधिकारी रिपीट है, ये आगे भी आएगा, इसको कर लेना। इसके तात्पर्य स्पष्ट करते हुए उसके महत्व पर प्रकाश डालिए।
वेरी इंपॉर्टेंट दोबारा आ गया, शुक्लोत्तर हिंदी आलोचना, ठीक, मैंने उसके पहले ही बता दिया था। इसकी मूल विशेषताओं पर चर्चा करनी, उसकी शक्ति और सीमाओं के बारे में बताना है। काव्य लक्षण वाला दोबारा रिपीट हो गया। संस्कृत आचार्यों द्वारा प्रतिपादित काव्य लक्षण का विचार कीजिए, है ना। आचार्यों की काव्य हेतु, जहाँ पे ये वर्ड आ गया आचार्यों की काव्य हेतु, भारतीय आचार्यों की काव्य हेतु, ये रिपीट क्वेश्चन है, आगे आएगा। अथवा काव्य प्रेरणा संबंधी चर्चा कीजिए, इसके साथ यहाँ पे काव्य प्रेरणा लगा दिया है। ध्वनि सिद्धांत इंपॉर्टेंट है, इस रिपीट है। प्रमुख संस्थानों संस्थापनाओं का विचार कीजिए, स्थापनाओं का विचार कीजिए। ध्वनि सिद्धांत के बारे में आपको पता होना चाहिए। ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई, ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। हिंदी आलोचना में रामचंद्र शुक्ल इतना लिखा हुआ आएगा, आगे पीछे और कुछ भी हो सकता है। हिंदी आलोचना में रामचंद्र शुक्ल के अवदान पर प्रकाश डालिए। फिर ये भी रिपीट क्वेश्चन है। आ, हिंदी आलोचना में राम विलास शर्मा, ठीक है, उसके योगदान का मूल्यांकन करना है। आचार्य के काव्य हेतु दोबारा रिपीट हो गया। भारतीय आचार्यों के काव्य हेतु चर्चा पर विचार करते हुए प्रतिभा, व्युत्पत्ति और आभास पर प्रकाश डालना है, उसके साथ ये वर्ड यूज किए गए हैं, तो रिपीट है क्वेश्चन। भारतीय काव्य शास्त्र में शब्द शक्ति के विवेचन पर प्रकाश डालिए, एक बार आया हुआ है। ध्वनि सिद्धांत देखो दोबारा रिपीट हो गया। रस की उत्पत्ति वाला क्वेश्चन दोबारा आ गया, इसमें रस चिंतन की परंपरा का उल्लेख करना है यहाँ पे। रामविलास शर्मा वाला क्वेश्चन दोबारा आ गया, हिंदी की आलोचना वाला, लेकिन यहाँ पे जो आया है मार्क्सवादी विचारधारा के पक्ष में आया है। नए ढंग से हिंदी आलोचना का उपयोग किया है, इसकी सार्थकता पर विचार करना है, है ना। तो वही चीज़ सेम यहाँ पे लिखनी, थोड़ा घुमा के लिखना है। काव्य प्रयोजन एक बार आया है। रस का रूप दोबारा क्वेश्चन यहाँ पे आ गया। रस का स्वरूप स्पष्ट करते हुए करुण रस के बारे में पूछा है, तो रस तो याद करोगे, उसमें करुण रस याद कर लेना आपको। व्यंजना शक्ति पर प्रकाश डालिए, एक बार आया है। फिर देखो आचार्य शुक्ला का हिंदी में आलोचना रिपीट हो गया, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। प्रतिज्ञा प्रगतिवादी आलोचना दृष्टि वेरी इंपॉर्टेंट रिपीट हो गया। काव्य हेतु वाला क्वेश्चन दोबारा रिपीट हो गया। रीति संप्रदाय के प्रमुख, है ना, ये रिपीट क्वेश्चन होगा, आगे जाके आएगा, उसकी स्थापना पर प्रकाश डालना है। रस वाला क्वेश्चन दोबारा आ गया, उसकी निष्पत्ति की अवधारणा ऊपर आया था ना, रिपीट मैंने बोला था रस से रिलेटेड क्वेश्चन एक ही आएगा और किसी एक कभी कभी किसी पर्टिकुलर रस के पक्ष में पूछ लेता है। उसके बाद भारतेंदु युग और द्विवेदी युगीन हिंदी आलोचना का परिचय दीजिए, एक ही बार आया है। ये शुक्लोत्तर हिंदी आलोचना वेरी इंपॉर्टेंट दोबारा रिपीट हो गया, उसकी मूल विशेषताओं पर प्रकाश डालिए, है ना। तो अब हम बात करेंगे खंड ख में आने वाले क्वेश्चन। तो मैं ये वीडियो बनाने में काफ़ी हेल्प, काफ़ी टाइम लगा है मुझे, और आप गिने चुने स्टूडेंट हैं MA HINDI के। मेरा मकसद सिर्फ आपका मदद करना है ताकि आपके मिनिमम एफर्ट्स में कौन से क्वेश्चन आए और आप जो है अपना आसानी से अपने कोर्स को कंप्लीट कर सको। IGNOU के स्टूडेंट की हेल्प करना इस चैनल का मकसद है। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। आप तो देख ही रहे हैं कितनी मेहनत से इसको बनाया मैंने।
और अपने दोस्तों को भी शेयर करें जो एग्ज़ाम दे रहे हैं MA HINDI का। अगर कोई ग्रुप है आपके पास तो उसमें भी शेयर कर सकते हैं ताकि उनकी भी इसमें हेल्प हो सके। तो उसके बाद ये थोड़ा सा खंड है जो है, इसको आप देखना थोड़ा सा वैसा है, लेकिन इसमें भी क्वेश्चन बहुत रिपीट हो रहे हैं। जैसे लोंजाइनस के आलोचनात्मक सिद्धांत की समीक्षा करनी, ये लोंजाइनस वाला क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट आगे आएगा। ये टी एस इलियट की परंपरा वेरी इंपॉर्टेंट आगे आएगा। ये ड्राइडन की आलोचनात्मक सिद्धांत एक ही बार आया है। मार्क्सवादी सौंदर्य शास्त्र की मूलभूत विशेषताओं की विवेचन कीजिए, एक बार आया है। ऐसे आपको चार पांच वो दे देगा, उसमें शॉर्ट नोट लिख लेना है किन्हीं दो के ऊपर। तो यहाँ पे रीति संप्रदाय रिपीट हुआ है, करुण रस रिपीट हुआ हो, उसको आप रस में यूज कर सकते हो, रस वाले क्वेश्चन में, तो शॉर्ट नोट में भी चलेगा। शब्द शक्ति एक बार आया है, विरेचन सिद्धांत एक बार आया है, समाजशास्त्रीय समीक्षा सिद्धांत एक बार आया है, ठीक। तो चलो आगे चलते हैं। इसमें लाइजेनस वाला रिपीट हो गया है। लोजाइनस का आलोचनात्मक सिद्धांत पर प्रकाश डालिए। कालरिज की संकल्पना सिद्धांत रिपीट है, आगे आएगा ये। क्रोचे का अभि अभिव्यंजनवाद सिद्धांत रिपीट है, ये भी आगे आएगा। इलियट की परंपरा रिपीट है, वेरी इंपॉर्टेंट है, ये चारों क्वेश्चन आगे आएंगे। तो अब यहाँ पे किन्हीं दो पे टिप्पणी लिखना है। तो महाकाव्य एक बार आया है, विरेचन सिद्धांत दोबारा आ गया शायद, रिपीट है ये, है ना। यथार्थवाद एक बार आया है। मार्क्सवादी आलोचना तो ऊपर आया था ना, किसी पर्टिकुलर लेखक उसके पक्ष में कि भाई वो मार्क्सवादी विचारधारा को के बारे में ऐसे आलोचनात्मक परीक्षण कीजिए, है ना, वही क्वेश्चन यहाँ पे आप यूज कर सकते हो। तो उसके बाद अनुकरण के बारे में प्लूटो और अरस्तु की मान्यताओं के बीच अंतर एक बार आया है। वर्ड्सवर्थ की काव्य परिभाषा की विशेषताओं का निरूपण कीजिए, एक बार आया है। नई समीक्षा वाला जो वर्ड है जहाँ पे आ जाएगा उसकी विशेषता वेरी इंपॉर्टेंट, रिपीट होगा वो। ये स्वच्छंदवाद जो है, स्वच्छ स्वच्छंदतावाद जो है वेरी इंपॉर्टेंट है, आगे भी रिपीट हो गया। इसके साथ में यहाँ पे अभिजात्यवाद और स्वच्छंदवाद दोनों की विशेषताओं के बारे में पूछा है, लेकिन स्वच्छंदवाद स्वच्छंदतावाद जो क्वेश्चन है वो बार बार आता है। आप देखना, रस के बारे में मैंने पहले ही बता दिया, क्वेश्चन ऊपर भी आया था, यहाँ पे भी आया है। वक्रोक्ति जो वाला है एक बार आया है। काव्य के अधिकारी दोबारा रिपीट हो गया। मैथ्यू अर्नोल्ड दोबारा रिपीट हो गया। उत्तराधुनिकता दोबारा रिपीट होगा, ये दोनों रिपीटिंग क्वेश्चन है। प्लूटो के काव्य प्रेरणा सिद्धांत पर प्रकाश डालिए, एक बार आया। मैथ्यू अर्नोल्ड वाला क्वेश्चन दोबारा रिपीट हो गया। नई समीक्षा वाला क्वेश्चन दोबारा रिपीट हो गया। स्वच्छंदवाद वाला क्वेश्चन दोबारा रिपीट हो गया, है ना। तो मार्क्सवादी चिंतन दोबारा रिपीट हो जाएगा। वो ऊपर वाला को दोबारा यहाँ पे यूज कर सकते हैं जो मैं अभी बात डिस्कस की थी थोड़ी देर पहले। उत्तर आधुनिकतावाद रिपीट हो गया। प्रतीकवाद एक बार आया है। रूपवादी समीक्षा एक बार आया है। सहृदय एक बार आया है। अब इसमें प्लूटो के विचार जो है वैसे बार बार पूछ रहा है इसमें, लेकिन यहाँ पे काव्य सत्य और अनुकरण के संबंध में बात पूछा। कालरिज का सिद्धांत रिपीट हो गया। क्रोचे का अभिजनता अभिव्यंजना सिद्धांत रिपीट हो गया। टी एस इलियट की परंपरा रिपीट हो गया, है ना। अलंकरण संप्रदाय एक बार आया है। शब्द शक्ति एक बार आया है। विरेचन सिद्धांत रिपीट हो गया। और रिचर्ड वाला आई ए रिचर्ड एक बार आया है। अरस्तु के अनुकरण सिद्धांत, ये रिपीट हो रहा है शायद, इसको देख लेना। और लाइजन, लाइजनस वाला दोबारा रिपीट हो गया, इलियट वाला दोबारा रिपीट हो गया, है ना। और मनोविश्लेषणवादी आलोचना की मूल स्थापनाओं पर विचार कीजिए, एक बार आया है ये। तो मैंने गिने चुने वो दस बारह क्वेश्चन हैं जो आपको करने हैं, बहुत जो बार बार रिपीट हो रहे हैं उनमें से आपको पांच क्वेश्चन मिलने ही मिलने। और मेरा मकसद था कि आप जो है अच्छे मार्क्स लेके आएँ और कम एफर्ट्स में भी जो है, अगर कोई जॉब में बिजी है, कहीं पे बिजी है तो वो आसानी से कर सकता है। तो इसी बात पे एक लाइक हो जाए प्लीज़, और वीडियो को पक्का अपने दोस्तों की हेल्प के लिए शेयर करें। यथार्थवाद एक बार आया है, दोबारा आ गया, रिपीट हो गया यथार्थवाद वाला। रीतिकाल और रीतिवाद एक बार आया, नाट्यशास्त्र एक बार आया, अभिधा शब्द शक्ति। तो ये छोटे छोटे चीज़ें हैं, टॉपिक है, इनमें आप छोटा छोटा एक दो पेज लिखोगे तो हो सकता है अगर आपके मार्क्स अच्छे बन सकते हैं। अगर कोई क्वेश्चन ऐसा होता है आपसे मिस हो जाता है तो। तो ये थी mhd 05 के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन, और मैं आशा करता हूँ आप अच्छे मार्क्स लेके आएंगे। आपको पेपर पैटर्न का पता चल ही गया है और आपको छूट भी मिलेगी, और कौन-कौन से क्वेश्चन जो है जो रिपीट हो रहे हैं उनका आपको पूरा आइडिया हो गया है। जिन पे मैंने आर लिखा उन क्वेश्चन को आप एक डायरी बना लो, गिने चुने दस बारह क्वेश्चन है उनको बार-बार याद कर लो एग्जाम से पहले, और जाते ही उनको लिख देना है बस, और अच्छे मार्क्स आएंगे। और ये वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ यार कमेंट्स में बता तो दो, ताकि मैं आगे की वीडियो कैसे बनाना है मैं आपको उसी हिसाब से थोड़ा सा कुछ कर सकता हूँ। और जितना आप लाइक करोगे अगली वीडियो इतनी ही जल्दी आएगी। Best of luck, thank you.